इस वीकन पर शादी स्पेशल एपिसोड आने वाला है जिसमें नेहा पती रोहन के साथ इस शो में नजर आएकि शो के दोरान रोहन प्रीत ने नेहा के बारे में कुछ ऐसी बाते कही जिसे सुनकर नेहा रोने लगी रोहन पृत ने कहा कि वो नेहा ककट पर गर्व करते हैं और नेहा आज जिस मुकाम पर है उसके तारीफ रोहन के परिवार वाले भी काफी करते हैं साथ ही रोहन पृत कहते हैं कि एक सिंगर होने की नाते नेहा ने उन्हें बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म दिया है रोहन प्रीट सिंग ने कहा ये सबसे बड़ा प्लाटफॉर्म है और मैं इस स्टेज पर केवल अपनी पत्नी नेहा की वज़े से खड़ा हूँ मैं खुद को भागेशाली मानता हूँ मुझे नेहा पर गर्व है वो जिस चीज को भी हाथ लगाती है सोने की हो जाती है मुझे खुशी है कि वो मेरे साथ यहां है शो के कंटेस्टेंट ने रोहन प्रीट से पूछा कि उनकी मुलाकात कैसे हुई तुन्हों ने कहा कि नेहुदा व्या के लिए उन्हें कास्त किया गया और जब वो सेट पर पहुँचे तो नेहा ने एकदम उन्हें पीछे मुड़ उनकी लव स्टोरी पूछी तो भारती ने कहा कि इसी चैनल पर एक शो आता था जिसमें उन्होंने हिस्सा लिया था शो के स्क्रिप्ट हर्ष लिखते थे हर्ष जिसके लिए स्क्रिप्ट लिखते थे वो शो से बाहर हो जाता था भारती ने कहा हर्ष की वज़े से तो कपि प्यार मिला बस इसके बाद अब तक खाश भारती की दिल की स्क्रिप्ट लिखते हैं बता दे कि नेहा ककड और रोहन प्रीट सिंग ने 26 ओक्टूबर को दिले की गुर्द्वारे में शादी की थी जिसमें परिवार वाले ही शामिल हुए थे शादी के बाद दोनोंने ग्रेंड रिसेप्शन पार्टी दी नेहा की प्रेगनेंट होने की खबरे भी आ चुकी हैं दरसल नेहा ने बेबी बंप में तस्वीर श्यार की थी जिसकी बाद ये कयास लगाए गए कि नेहा प्रेगनेंट है लेकिन बाद में एक्ट्रस ने इससे अपनी अगली एल्बम सौंग बताया नेहा पती रोहन प्रीट से बड़ी है जिस वचे से कई बार इस कपल को ट्रोल होना पड़ता है लेकिन इस बात से इन्हें कोई फरक नहीं पड़ता आपको हमारे ये पैकेज कैसा लगा हमें कॉमेंट बॉक्स में बताना ना भूले